हैं और अब Brokerage Reports कौन सी हैं ये जानते हैं। ब्रोकरेज रिपोर्ट लेकर हमारे साथ वामाक्षी जुड़ गई हैं। गुड मॉर्निंग वामाक्षी, बताएं कौन सी ब्रोकरेज रिपोर्ट आज रेडार पर है?
जी बिल्कुल, शुरुआत का गुड मॉर्निंग मानसी। हम एक ही ब्रोकरेज रेडार पर है हमारे और वो है Tata Motors. JP Morgan की तरफ से ये रिपोर्ट आ रही है और उन्होंने डाउनग्रेड कर दी है अपनी राय को Tata Motors पे। ओवरवेट की राय से उन्होंने न्यूट्रल की राय दी है। लक्ष्य रखा है 455 प्रति शेयर का। उनके मुताबिक जो जीएलआर यानी कि जैगुआर लैंड रोवर का फ्री कैश फ्लो जनरेशन है वो अभी डिले हो चुका है। जीएलआर के जो सेकंड क्वार्टर के होलसेल सेल्स थे उसमें हमें एक डिसअपॉइंटमेंट नजर आई, मगर जो रिटेल सेल्स थे वो होलसेल सेल्स से स्लाइटली बेटर नजर आए हैं। जो जीरो नेट डेट का टारगेट था उनका एफ वाई ट्वेंटी फाइव का, तो अब वो भी पुश हो गया है और उनका जो नेट डेट जीरो जब होगा वो होगा एफ वाई ट्वेंटी फाइव के बाद, ऐसा JP Morgan का मानना है। और जो दूसरे तिमाही एफ वाई ट्वेंटी थ्री के लिए जो फोरकास्ट है, हालांकि वो इंडिया और जेएलआर के बिजनेस के लिए स्लाइटली इंप्रूव नजर आ रहे हैं। तो काफ़ी सारे पॉजिटिव्स बट उससे भी ज़्यादा नेगेटिव्स, और इसी के चलते JP Morgan ने Tata Motors पर अपनी रेटिंग को डाउनग्रेड किया है और ओवरवेट की राय से न्यूट्रल की राय दी है।
हम्म, तो चलिए Tata Motors जिस तरह से क्यू टू अपडेट अभी हमें बता रहे थे शरद, उसके ठीक बाद JP Morgan की एक रिपोर्ट भी आई है जो कि वामाक्षी हमें बता रही है। ओवरवेट की रेटिंग घटाई है और घटाकर न्यूट्रल की रेटिंग यहाँ पर दी गई है। लक्ष्य जो है 455 के, रैशनल इसके पीछे वामाक्षी ने हमें समझाया। Thanks Vamakshi for that. चलिए आगे बढ़ते हैं।